नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बताएंगे अब अपना Facebook का जो प्रोफेशनल पेज है आप कैसे डिलीट कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम अपना जो Facebook पेज है वो ओपन कर लेते हैं। तो ये आपका मेन पेज है। तो अगर आपने कोई पेज क्रिएट करके रखा हुआ है तो आपको अपना प्रोफाइल में जाना होगा। जाने के बाद आप देख पा रहे हो इस तरह एक अपना प्रोफाइल में इस तरह जाओगे और नीचे की तरफ आने के बाद आप देख पाओगे यहाँ पे पेज लिख के एक ऑप्शन होगा। तो आपको इस पेज ऑप्शन में आपको क्लिक करना होगा। तो आपके जितने भी पेज आपने क्रिएट करके रखा हुआ है यहाँ आपको शो होगा। तो आप देख पा रहे हो मेरा ये दोनों पेज यहाँ पे क्रिएट होके रहा है। तो इसमें से एक पेज मैं डिलीट करूँगा। तो डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे स्विच नाउ इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जब स्विच नाउ इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो इस तरह का एक पेज आएगा। आपको इस पेज के प्रोफाइल में फिर से आपको जाना होगा। यहाँ पे थ्री डॉट का जो लाइन है इस लाइन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पे इस पेज का सेटिंग के ऑप्शन पे आपको जाना होगा। तो मैं सेटिंग में जा रहा हूँ। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे ऊपर में जो सेटिंग ऑप्शन है इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हो पहले वाला ऑप्शन है पेज सेटिंग, इस ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करोगे। वहाँ पे आप ऊपर देख पा रहे हो नेम आएगा। उसके बाद आपको नीचे की ओर जाना है। जाके यहाँ पे आप देख पा रहे हो एक्सेस एंड कंट्रोल, इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो जब वहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख पा रहे हो ऊपर लिखा हुआ है डीएक्टिवेशन एंड डिलीटेशन, तो इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन यहाँ पे देख पा रहे हो, डीएक्टिवेट पेज और डिलीट पेज। तो आप यहाँ से डीएक्टिवेट की भी कर सकते हो और डिलीट भी आप कर सकते हो। चलिए मैं डिलीट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे डिलीट ऑप्शन की क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन ये यहाँ पे मांग रहा है, तो आप चाहे इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं और नहीं चाहे तो आप डायरेक्ट कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे चाहे कुछ चीज़ आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो मैं कुछ भी यहाँ से डाउनलोड नहीं करूँगा, मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे वो पासवर्ड मांग रहा है, जो अपना जो Facebook का जो पासवर्ड है यहाँ पे आपको उस पासवर्ड को यहाँ पे एंटर करना होगा। तो चलिए मैं अपना पासवर्ड एंटर कर लेता हूँ। चलिए मैं अपना पास जो Facebook का जो पासवर्ड था वो एंटर कर लिया। अब मैं कंटिन्यू पे ऊपर क्लिक करूँगा।
तो यहाँ पे कंटिन्यू पे ऊपर जब मैं क्लिक किया, यहाँ पे और भी एक कंफर्मेशन मांग रहा है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो delete online world and xerox page and information. यहाँ पे जो मेरा मेरा जो पेज था वो मैं जो डिलीट करने जा रहा हूँ वो ऑनलाइन वर्ल्ड एंड जेरोक्स लिखा हुआ है पेज में, वो मैं आपको बाद में लिखाऊंगा। मेरा जो मेन अकाउंट है वो सिर्फ ऑनलाइन वर्ल्ड है नाम, लेकिन मैं जो पेज बनाया था ऑनलाइन वर्ल्ड एंड जेरोक्स करके पेज बनाया था, तो ये पेज मेरे काम का नहीं है, तो इस इस पेज को मैं डिलीट करूँगा ऑनलाइन वर्ल्ड एंड जेरोक्स, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं करना, सिर्फ कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे फिर से पेज दिखा रहा है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है the following page will be deleted and you will switch to online world, you can reactivate within three days by logging in as online world and going to account setting. तो आप यहाँ पे बोल रहे हैं आप तीस दिन के अंदर आप चाहे तो इस पेज को वापस भी ला सकते हैं अपने अकाउंट में जाके। तो चलिए मैं इसको डिलीट पेज पे ऊपर क्लिक करके इसको डिलीट कर देता हूँ। तो डिलीट पेज के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख पा रहे हो यहाँ पे डिलीट हो गया है। तो फिर से मेरे को यहाँ पे लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पे जो मेरा मेन पेज है वो वही आएगा पहले, ठीक है, वो भी मैं दिखा देता हूँ। तो मेरा मैंने जो डिलीट किया था वो ऑनलाइन वर्ल्ड एंड जेरोक्स था। तो ये मेरा मेन पेज है। तो मैं अपना प्रोफाइल में जाके दिखा देता हूँ वो पेज अभी है कि नहीं। तो मैं यहाँ पे पेज के ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो आप देख पा रहे हो वो पेज था ऑनलाइन वर्ल्ड एंड जेरोक्स, वो यहाँ पे अब नहीं है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन वर्ल्ड ये पेज है, ठीक है। तो इस तरह से आप भी अपना जो प्रोफेशनल पेज आप यूज़ नहीं करते, आप डिलीट करना चाहते हैं तो इस तरह से आप अपना प्रोफेशनल पेज भी आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।